हाई फ्रेंज वेलकम टू सुनिया बाटन रेस्पीज मेरे दो वेजिटेबल्स बहुत ही फेवरेट हैं जिसमें से एक है आलो और दूसरी भिंडी और दोनों को अगर कमबाइन कर दिये जाता है तो बहुत ही लाजवाब सबसी बनकर तयार हो जाती है जो मैं आज आपके दिलिशियस इजी सिंपल सी रेसिपी है बनाए खाए और इंजॉय करें अगर पसंद आए वीडियो तो इसे लाइक जरू से दे और मेरे चनल को सब्सक्राइब भी जरू से करें तो चलिए शुरुआत करते हैं डिलिशियस भिंडी आलो की सबसी बनाने की जिसके लिए मैं अगरे तरी बम हम काटकर पहले तयार कर लिए यह लिए यह देखे वेजिस कट कर रहे हूं यह देखिए और उसके बाद क्योंकि वेजिस थोड़े लंबे हैं क्योंकि हमने बड़े साइज का अलूरी है तो इसको दो भाग में इस तरीके से दिवाइड कर देंगे जब तक यह अलू हमारे अच्छे सुनहरे नहीं हो जाते क्रिस्पी सी गोल्डन ब्राउन कोटिंग नहीं आ जाते इस पर इस तरीके से तो इस प्रसेस में क्या है हमारे आलू जो है पाटशली क भी हो जाते हलकी सी जो कसर रहे जाएगी जब हम उसको ग्रेवी में डालकर बनाएंगे पकाएंगे तब वो हमारे कम्प्लीटली सॉफ्ट हो जाएंगे तो बस जब यह आलू इस तरीके से आपको सुनहरे नजर आने लगे तो आप इसको निकाल ले और उसके बाद सेम तेल में हम स्टफ राइब करेंगे बिंडी को का पर उन्रीट को आपकोर को याँ आपर में अवर्ण नहीं करना है क्योंकि अगर हम याँ पर पिंडी को करेंगे तो ग्रिवी में जब ढालेंगगगे तो बिंडी सॉघी हो जाएगी बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएगी मशीस ही जो हमें नहीं चाहिए तो शली यहां पर हम दो से तीन मिनिट इसको मीडियम लेम करके स्टर फ्राइब करेंगे और इसके बाद ही हम इसमें डाल देंगे जो अनियन बंशमने काट कर त्यार करे वो भी जिससे कि ह तो बहुत ही अच्छा लगता है किसी भी तरीके की ग्रेवी में तो बस यह हमने स्टर फ्राइ कर लिए उसके बाद यह तीन टेल स्पून के करीब तेल लिए जिसमें एक चमज जाला है जीरा और साथ में इसमें डाल दी हमने डेड़ मीडियम साइज की चॉप कीवी प्यास इसी तरीके से मीडियम फ्लेम पे लगातार चलाते हुए स्टर फ्राइ करेंगे जब प्यास हमारी इस तरीके से स्टुनेरी हो जाएगी तो इसमें जाएगा एक चमज अधरकलसन का पेस्ट और इसको भून लेंगे अधरकलसन के पेस्ट को प्यास के साथ ताकि रॉव स्म इस पल दो टमाटर लें आप मीडियम साइज के और उसको चला लें ब्लेंडर जा में और उसको डाल देना है आपको बस ध्यानी ये रखे थोड़े से पके वे टमाटर के इस्तमाल करेंगे तो खटा साजाती है ग्रेवी में हलका साइस में डाल दी हमने पानी भी साथ में जाला है नमक और दो चमच कश्मीली लानमिश पाउडर दो चमच धनिया पाउडर और 1-4 टीस्पून हल्दी साथ में इसमें गया है ये एक चमच गरम मसाला पाउडर बस सारे मसालों के साथ अब इसको हमें पकाना है जब तक कि तेल ना चूटने लगे इसमें से जिसका म दीमियाज करके पका लेंगे तो इसका एकदम चेंज हो जाएगा है इस दिए धकन डख देते हैं कि तीन चा मिनिट के लिए इसको धीमियाज पे छोड़ देंगे और इसकी रंगत बदल जाती है कर भी बदल जाता है मसाले अगदम पके बेदन शर आनने लग जाते है तो यह हमारा मसाला अच्छे से पक्कर तियार है पिसके अंदर डालेंगे जो हमने आलू फ्राइए करे थे वो और एक बार मिक्स करेंगे इसको और इस टाइम पे हम इसमें डालेंगे थुरा सा पानी एक तीहाई कपके करीब उतना जितना हमें ग्रेवी की कंसिस्टेंसी चाहिए बहुत ज़्यादा पानी का इसमार इसमें नहीं करेंगे पानी स्ले डाला गया है जिससे जो सबजियों में कच्छा पन है स्टफ राइ करने के बाद वो कंप्लीटली पक जाए बस उसके बाद इसमें डाल देंगे जो हमने फ्राइ करिए भिंडी और अनियन बल्स और अच्छे से इसको मिक्स करेंगे यह देखिए इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद भी ग्रेवी हमारी अच्छी थिकनेस नजर आ रही है और अब हम इसको ढखकन ढखके पका लेंगे ताकि सारी जो चीज हमने हलका कच्छा पन जिसमें है वो कंप्लीटली पक जाए तो धीमियाज करके 5-7 मिनिट के लिए इसको पका लेंगे यह देखिए एकतम लाजवाब नजर आ रही है भिंडी आलू की सबजी और जो अनियन बल्ब्स का एडेशन इसमें है वो एक नेक्स लेवल पर ले जाता है इस रस्पी को जब आप बनाएंगे तो आपको पता चलेगा इतनी लाजवाब यह रस्पी ब कम जदा की जा सकती है cooking cream आप अपने टेस्स के according या calorie कट करना जाते हैं तो आपका मैड कर ले या skip भी कर सकते है थोड़ा सा creamy texture हो जाता है इस तरीके से cooking cream अड़ करने से end में तो हमने कर दिया एक से 10 अबस्पून इस में cooking cream अड़ और इसको इस तरीके से mix कर रहे हैं कि आलू जो हैं तूटेना और बस दो तिय में ने छी सको पकाना है और उसके बाद इस पर डाल दी है बारी कटा हुआ हरा धनिया और एक दो हरी मिर्चे हरी मिर्चे भी आप कम जादा कर सकते हैं पर टेस्ट के अकॉर्डिंग पर सर्फ करने में सबजी में यह बहुत ही लाजवाब लगती है जब फाइनल हम प्रेट आउट करते हैं किसी भी डिश को तो यह बिलकुल बन कर तयार है हमारी सबजी बस लास्ट में दो मिनिट के लिए धीमियाज करके इसको ढखकन ढखकर हम पका लेंगे और उसके बाद ग्यास का फ्लेम बंद कर देंगे और तयार हो जाएगे हमारी डिलिशस भिंदी आलू दो प्याजा कि देखिए क्या लाजवाब लग रही है आई जस्ट होप कि आपके घर भी इसकी खुश्बू आ सके जैसे मैंने ढखकन अटाया पर ऐसी टेक्नोलिजी प्लेट आउट और आपको देखाते हैं तो भई यह रैसिपी बहुत ही सिंपल बहुत ही अलग तरीके की तुवाई और जितनी देखने में लाजवाब लग रही है आपको मुह में पानी आ रहा होगा कुछ इसी तरीके की बनकर भी आती है यह टेस्ट इसका कुछ इस तरी करें तो जरूर से आकर वापिस मुझे कमेंट सेक्शन में लिख कर बताएं कि किस तरीके की बनकर आई आपकी यह रैसिपी या फिर इंस्टेग्राम पे आप मुझे टैग भी कर सकते हैं जिसकी आईडी है सोनी अंडर स्कूर बाटन जहां पर मैं शेयर करती हूं चैनल से लेटेट सारी अपडेट जल्दी मिलूंगी यह कौने रेसिपी के साथ अब तक दो ट्राय दिस वन आउट गाद ब्लेस बबाए टेक केर एंस्टेग्राइट सेस्ट